Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही बढ़िया Foaming Facewash का रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ, जो कि रिसेंटली मेरा फेवरेट बन गया है। दोस्तों, आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Atulya 100% natural tea tree and neem foaming face wash का। इसमें इनबिल्ट सॉफ्ट फेस ब्रश भी है, जो कि स्किन को डिटॉक्सीफाई करता है। और वीडियो में आगे मैं आप लोगों से ये भी शेयर करूंगी कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है, ये हमारे स्किन के लिए कैसे फ़ायदेमंद है। तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो सबसे पहले तो आपको इसमें इनबिल्ट सॉफ्ट फेस ब्रश मिलेगा स्किन को डिटॉक्सीफाई करने के लिए। अगर हम बात करें इस फेस वॉश की तो इसमें है green tea, aloe vera and vitamin E, जो कि हमारे स्किन को Acne और Pimples से प्रिवेंट करता है। यह एक्सेस ऑयल के सिक्रेशन को कंट्रोल करता है। अगर open pores की समस्या है तो यह इससे भी छुटकारा दिलाता है। यह नेचुरल इलास्टिसिटी को मेंटेन करता है। यह क्लिनिकली और डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। यह ऑल स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्योर मेड इन इंडिया है, बिल्कुल नेचुरल है और इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट हैं सबके सब प्लांट ओरिजिन है। अब आप लोगों के दिमाग में एक और सवाल आ रहा होगा कि क्या इसमें केमिकल भी है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि this is free from paraben, sulphate, silicone and synthetic colour. तो बेफिक्र होकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फेस वॉश में है neem, green tea, aloe vera and vitamin E. और जैसा कि आप लोगों को पता है कि ग्रीन टी और नीम में होता है antibacterial and anti inflammatory properties, जो कि Acne और Pimples से छुटकारा दिलाता है। टी ट्री हमारे स्किन से ड्राइनेस को दूर करता है, रेडनेस को दूर करता है और हमारे स्किन को ग्लोइंग बनाता है। इसके अलावा नीम हमारे स्किन को डिटॉक्सीफाई करता है, एलोवेरा जेल हमारे स्किन को क्लीन करता है, हमारे स्किन को फ्रेश रखता है और विटामिन ई हमारे स्किन को यंग बनाता है। तो आपको करना क्या है, अपने स्किन को मॉइस्ट कर लेना है, फिर सफिशिएंट क्वांटिटी में फेस वॉश लेके और फिर इसको ब्रश की हेल्प से अपने चेहरे पर मसाज करना है, जिस तरीके से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से सर्कुलर मोशन में आपको दो मिनट तक मसाज करना है। दो मिनट तक मसाज करने के बाद फिर अपने चेहरे को पानी से धो लीजिए। इसके बाद आप चाहे तो अतुल्या का टोनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इस फेस वॉश का इस्तेमाल करना है। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में बताइएगा ज़रूर। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.